अर्विंद केजरिवाल जी हर घर अन की बात कर रहे हैं घर घर पहुंचाएंगे आक्सिजन तो पहुंचा नहीं सके महला क्लिनिक दवा तो पहुंचा नहीं सकी अब अनाज की बात कर रहे हैं ये भी कितना बड़ा जुमला है आज इसकी चर्चा में करने आया हूँ कानुनी रूप से भारत सरकार की नीटियों के अनुरूप में और वो क्या कर रहे हैं ये भी आपके सामने मैं बताने के लिए आया हूँ और बड़ी विनम्रता से आरंब में ही मुझे टिपणी करनी है कि डिल्ली सरकार राशन माफिया के नियंत्रण में है उनके सारे फैसले और ये बात मैं बड़ी जिम्वारी से बोल रहा हूँ इसको मैं भी विस्तार से बताऊंगा आपको मालूम है कि फुट सिक्यूरिटी एक्ट का एक कानुन है जो दोहजार तेरा का कानुन है देश भर में दो रुपे किलो गेहूं और तीन रुपे किलो चावल की विवस्था कराती है प्रधानमंती ग्रामीन अन्नी योजना के अंतरगत पिछले साल भी नवंबर तक दिया था मुफ्थ देश के गरीबों को 80 करोड को इस साल पहले दो महीने किया अब उसको नवंबर तक कर दिया है इसका पूरा खर्चा चावल का होता है 37 रुपे प्रोक्यूर्मेंट, डिलिवरी, ट्रांस्पोर्टेशन और गेहूं का होता है 27 रुपे है लेकिन भारत सरकार सबसीडी देकर देश भर के प्रदेशों को देती है राशन शाप के द्वारा बांटने के लिए इंपॉर्टन समझे दो रुपे किलो गेहूं, तिन रुपे किलो चावल और भारत सरकार सालाना लगभग दो लाख करोड खर्च करती है इसके सबसीडी के उपर ये आपको जानकरी होनी चाहिए ये मैंने फुट सिकुरिटी एक्ट की बात की ये देखिए ये है फुट सिकुरिटी एक्ट टूथाउजन थेटीन इसके अंतरगत राशन शाप का डिस्क्रिप्शन है कि राशन शाप क्या है और इसके दो प्रावधान की और मैं आपका विशेश रूप से ध्यान देना चाहूंगा कि सेक्शन ट्वल्व में लिखा हुआ है दोर स्टेप डिलिवरी ऑफ फुट ग्रेन टू दे टारगेटेड पबलिक डिस्टिबूशन सिस्टम आउटलेट्स आउटलेट्स के दोरा आउटलेट कौन है फेर प्राइस शॉप है उसके बाद इसमें पूरी दवस्था है सेक्शन मैं आपके सामने 28 और 29 और ये मैं मानिये आदेश जी और मानिये विदूडी जी को बहुत विनमता से इसको कहना चाहूँगा ये बात आनी चाहिए कि ये पिरियोडिक आउडिट होगा हर राशन शॉप का धारा 28 के मताबिक और ये बात जनता को इसकी जानकारी दी जाएगी कि इस फेर प्राइस शॉप के आउडिट का नतीज़ा क्या निकला वो ठिक काम कर रहे हैं गलत काम कर रहे हैं ये कौन करेगा? राश्रोकार करेगी और धारा 29 में इस बात का प्राफधान है कि आप विजिनेंस कमिटी बनाएंगे राशन शॉप की मॉनिटरिंग के लिए जो ये राशन शॉप ठिक काम करुए नहीं काम कर रहे हैं यह इस की चिंता करेंगे तो यह कानूनी व्यवस्था है जो पूरे भारत में लागू है जिस कानून का नाम है Food Security Act इसलिए मैं देश का कानून मंत्रिया जिसका गजट ही लेकर के आया है जो यह गजट घोशित किया गया था 10 सितंबर 2013 को मतलब मोदी जी की सरकार के आने के पहले है ताकि किसी को टार्गेट करने का आरोप हम पर न लगाया जाए अब मैं आता हूँ One Nation One Card One Nation One Ration Card यह भारत सरकार के द्वारा बहुत महत्पुन योजना शुरू की गई की बिहार, यूपी, उत्राखंड, मध्यपदेश, राजस्थान के लोग देश में गुमते हैं मजजूरी में अब वो दक्षिन भारत के भी गुमते है तो अगर वो गाओं पर राशन कार्ड में उसका नाम है तो दिल्ली में नहीं मिलेगा तो मुंबई में नहीं मिलेगा तो प्रधानमंती जी को ये चिंता जब बताई गए उन्हें का नहीं इसका राथा निकालो तब देश में वो मेरे आईटी विभाग ने उसकी चिंता की वो सिस्टम को प्रोवाइड किया एक देश एक राशन कार्ड वन नेशन वन राशन कार्ड और मुझे आपको बताते हुए एक हर्ष होता है कि देश के 34 राज्यों और यूटी ने वन नेशन वन राशन कार्ड को एडप्ट कर लिया 34 राज्यों है और अभी तक इस पर 28 करोड ट्रांजैक्शन हुए हैं किसके पोर्टेबल जो रहते कहीं और हैं काम करते कहीं और हैं तो उनको कोई दिक्कत नहीं हुई कि अगर कोई विक्ति बिहार का या या यूपी का या राजस्थान का मद्वदिश का दिल्ली में है त ये मतलब होता है वन नेशन वन राशन कार्ड का भारत के सिर्फ तीन प्रदेशों ने अभी तक वन नेशन वन राशन कार्ड को इंप्लिमेंट नहीं किया हैं क्योंकि इसमें आप आधार से जोडते हैं एक मात आपको मैं बता दूँ आधार भी मैं देखता हूं आईटी म मतलब क्या होता है आपकी फिजिकल आइडेंटिटी को कंफर्म करने के लिए आपकी डिजिटल आइडेंटिटी आपके डिजिटल व्यक्तित्व से आपके निजी व्यक्तित्व की पहचान और कैसे आखों के आइरिस और उंगलियों के निशान या अंगोठे के निशान और आप प्लास्टिक सरजरी से अपना चेहरा बदल सकते हैं, अपना ना मदल सकते हैं, अपने आग की आइरेस और अंगोठे के निशान नहीं बदल सकते हैं, इसलिए आधार का लिंकेज का यह फाइदा होता है, मुझे आपको बताते हुए पीड़ा हो रही है, कि 34 राज्यों वन नेशन वन राशन कार्ड को फॉलो किया, तीन प्रदेश नहीं किये हैं, एक आसाम क्योंकि वहाँ आधार लेट से शुरू हुआ था, जो उनके स्थानी समस्याय थी, नागरिटा को ले करके जा दिया, और बाकी दो प्रदेश, एक का नाम है बंगाल, और दूसरे का न प्रदेश प्रदेश प्रदेश